हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। तो आप लोगों की डिमांड थी कि मैं महिला और बाल अपराध वाले क्वेश्चंस भी करवाऊँ, थ्योरी भी करवाऊँ, तो थ्योरी हमारी चल ही रही थी। आज हम एक टेस्ट करेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर करेंगे और ये इसका पार्ट तीन है। इससे पहले दो टेस्ट किए तो वो भी देख लेना। लेकिन आज जितने भी लोग आप वीडियो देख रहे हो सबको लाइक करना है, शेयर करना है, ताकि इस सीरीज से जुड़े जितने भी और क्वेश्चंस बनेंगे वो सारे के सारे हम कवर कर सकें। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पचास क्वेश्चन हैं और सारे के सारे जितने भी लोग आप वीडियो देख रहे हो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताओगे कि कितने क्वेश्चन सही किए हैं, कितनी अब तक आपकी तैयारी है, क्योंकि एग्जाम आने वाला है। दस क्वेश्चन आएंगे तो पाँच नंबर पूरे के पूरे इस पार्ट में से आपको लेने हैं। इस तरह की और भी टेस्ट लेने हैं अलग अलग एग्जाम के वीडियोज़, तो इस बटन पर ओके कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले जो क्लासेज होगी नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और लास्ट में आपको बता दूंगा कि इस सीरीज़ की पीडीएफ आपको कहां से मिलेगी, ठीक है। तो करें शुरुआत पहले क्वेश्चन से। तो फटाफट लाइक कर दो सारे के सारे, कोई भी आज लाइक किए बगैर नहीं जाएगा, ठीक है। पहले कि सदर थाना राजस्थान का पहला चाइल्ड फ्रेंडली थाना है, ये कौन से जिले में है? ऑप्शन करके कमेंट बताते रहो। पहला क्वेश्चन आपका क्या बनेगा कि पहला चाइल्ड फ्रेंडली थाना कहाँ पर है? तो सदर थाना। सदर थाना है कहाँ पर? धौलपुर में है ये, ठीक है, धौलपुर में। तो सी हो जाएगा राइट आंसर आपका, पहला चाइल्ड फ्रेंडली थाना सदरपुर धौलपुर। दूसरा कि बाल अधिकारों के संरक्षण हेतु राष्ट्रीय आयोग की स्थापना की गई थी, ये राष्ट्रीय आयोग का मुख्यालय कहाँ पर है? राष्ट्रीय आयोग का मुख्यालय बना हुआ है नई दिल्ली में। तीन नंबर क्वेश्चन, राजस्थान के पहला जो बाल विकास परियोजना की शुरुआत हुई थी कहाँ से? प्रथम बाल विकास परियोजना की शुरुआत ये बांसवाड़ा में गांव है गड्डी, तो गड्डी बांसवाड़ा से इसकी शुरुआत हुई थी। चार नंबर आपका सही है। नेक्स्ट आपका है कि राज्य की पहली बाल विकास परियोजना बांसवाड़ा जिले के गड्डी से शुरू हुई थी, ठीक है। लेकिन तो कब हुई थी डेट बतानी है। गड्डी पंचायत समिति से हुई थी, लेकिन हुई कब थी नीचे डेट बता दो। ये हुई थी उन्नीस सौ पिचहत्तर में, दो अक्टूबर उन्नीस सौ पिचहत्तर को हुई थी। अगला है कि समेकित बाल विकास सेवा कार्यक्रम जो है वो किस आयु वर्ग के बच्चों को शामिल किया गया है? समेकित बाल विकास सेवा कार्यक्रम में ये जीरो से छः आयु वर्ग के बच्चे आते हैं, जीरो से छः आयु वर्ग के बच्चे। अगला है कि दहेज प्रथा पर प्रतिबंध लगाने हेतु देश में जो दहेज निरोधक अधिनियम लागू किया गया था कब किया गया था? दहेज निरोधक अधिनियम ये उन्नीस सौ इकसठ का है, बीस मई उन्नीस सौ इकसठ, सी आपका सही। सात नंबर, समेकित बाल विकास सेवा कार्यक्रम किस वर्ष लागू हुआ था? अभी क्या था कि जीरो से छह आयु वर्ग के बच्चों को शामिल करते हैं, ये बात है उन्नीस सौ पिचहत्तर में, उन्नीस सौ पिचहत्तर में इसकी शुरुआत हुई थी। आठ number, POCSO the protection of children from sexual offence act पूरे देश में लागू कब हुआ था? ठीक है, ये दो हज़ार बारह का है और बाल दिवस पर लागू हुआ था चौदह नवंबर दो हज़ार बारह को हुआ था। चौदह नवंबर दो हज़ार बारह को मैंने इसकी थ्योरी भी पढ़ी थी पोस्को की, अगर आपको याद है, ठीक है। अठारह वर्ष से कम बच्चों के साथ अगर जघन्य अपराध होता है उनके लिए।
अगला है कि पोस्को एक्ट 2012 में कितने वर्ष से आजीवन कारावास की सजा का प्रावधान है? पोस्को एक्ट के तहत अगर कोई दोषी पाया जाता है तो सात वर्ष से लेकर आजीवन कारावास की सजा का प्रावधान है। अगला है कि भारत में अनैतिक तस्करी रोकथाम अधिनियम के तहत वाणिज्य यौन शोषण दंडनीय है और इसे कितने वर्ष की सजा का प्रावधान है? कितने वर्ष से लेकर आजीवन तक सजा हो सकती है? तो ये सात वर्ष से लेकर आजीवन उम्र भर के सजा है, वो प्रावधान है यौन शोषण के लिए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कि राजस्थान में राज्य बालिका नीति कब जारी की गई थी? राज्य बालिका नीति जारी हुई थी 2014 में, 24 जनवरी 2014 को, तो बी आपका राइट आंसर। अगला है कि राजस्थान राज्य बालिका नीति का राष्ट्रीय बालिका दिवस को विमोचन कब किया गया था? राष्ट्रीय बालिका दिवस का ये हुआ था 24 जनवरी को, 24 जनवरी 2013 को। अगला है कि सार्क देशों के द्वारा किस दशक को बालिका दशक घोषित किया गया था? सार्क देश के सदस्य जो हैं उन्होंने 1990 के दशक को बालिका दशक घोषित किया था, 1990, बी आपका सही आंसर। चौदह की बालिका नीति जारी करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? सबसे पहले राजस्थान ने की थी, डी आपका सही। पंद्रह की यूनिसेफ के द्वारा जो बाल श्रम निरोध दिवस मनाया जाता है हर साल, ये बाल श्रम निरोध दिवस कब मनाते हैं? और ये 12 जून को मनाया जाता है, 12 जून, सी आपका सही आंसर। अगला है कि सुप्रीम कोर्ट ने किस वाद में खतरनाक उद्योगों में बाल श्रम पर रोक लगाई थी जो 14 वर्ष से कम के बच्चे हैं? ये लगाई थी एम सी मेहता बनाम तमिलनाडु सरकार जो मामला आया था उसमें, बी आपका राइट आंसर। सत्रह की माता पिता के बाल श्रम कानून को पहली बार दोषी पाए जाने पर क्या किया जाता है? अगर बाल श्रम कानून का माता पिता पहली बार दोषी पाए जाते हैं तो पहली बार उनको चेतावनी देकर छोड़ दिया जाता है पहली बार में। बाल श्रमिक कौन आते हैं? इस उम्र बताने किस बच्चे आते हैं जो चौदह वर्ष से कम बच्चे होते हैं, ठीक है, जिनकी उम्र चौदह वर्ष से कम होती है। अगला आपका है कि भारत में घरेलू हिंसा के विरुद्ध अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? घरेलू हिंसा के विरुद्ध अधिनियम पारित हुआ था 2005 में, 2005 में, बी आपका सही। बीस आपका है कि शारदा एक्ट के तहत प्रारंभ में बालिकाओं के विवाह की योग्यतम जो न्यूनतम आयु थी वो कितना थी? शारदा एक्ट उन्नीस सौ उनतीस एक अप्रैल उन्नीस सौ तीस को लागू हुआ था, चौदह वर्ष रखी गई थी। हरविलास शारदा जो कि अजमेर से बिलोंग करते थे, हालांकि बाद में इसे संशोधन हो गया था। अगला है कि भारत में बाल श्रम को प्रतिबंधित करने हेतु बाल श्रम अधिनियम कब लाया गया था? प्रतिषेध एवं विनियम अधिनियम कब आया था? बाल श्रम अधिनियम, और ये आया था उन्नीस सौ छियासी का, उन्नीस सौ छियासी में। अगला है कि 1930 में लागू किए गए शारदा एक्ट को 2006 में समाप्त करके उसके स्थान पर एक नया अधिनियम बनाया गया था। कौन सा अधिनियम बनाया गया था? बाल विवाह निरोध अधिनियम, बाल विवाह निरोध अधिनियम बनाया गया था।
अगला है कि घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 ये प्रभाव में कब आया था, लागू कब हुआ था, डेट बतानी है। और ये कब आया था घरेलू हिंसा अधिनियम जो आया था, यह था 26 अक्टूबर 2006 को प्रभाव में आया था। डी आपका राइट आंसर। अगला कि देश में बाल अधिकारों के संरक्षण के लिए जो राष्ट्रीय आयोग की स्थापना की गई थी, ये कब की गई थी? राष्ट्रीय आयोग तो इसकी स्थापना है वो हुई थी 2007 में। नेक्स्ट आपका है कि भारत में किस वर्ष महिलाओं के लिए राष्ट्रीय कमीशन का गठन किया गया था? महिलाओं के लिए राष्ट्रीय कमीशन गठन हुआ था उन्नीस सौ बानवे में। सी आपका सही है। छब्बीस है कि राष्ट्रीय बाल श्रम उन्मूलन प्राधिकरण की स्थापना है वो कब हुई थी? राष्ट्रीय बाल श्रम उन्मूलन प्राधिकरण ये हुआ था उन्नीस सौ चौरानवे में, छब्बीस सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे। नेक्स्ट आपका है कि घरेलू हिंसा में स्त्री का संरक्षण अधिनियम 2005 में टोटल कितने अध्याय हैं और कितनी धाराएं हैं? घरेलू हिंसा स्त्री का संरक्षण अधिनियम 2005 पांच अध्याय हैं और टोटल सैंतीस धाराएं हैं, तो बी हो जाएगा सही आंसर। घरेलू हिंसा अधिनियम में अंतर्गत लैंगिक दुर्व्यवहार क्या है? लैंगिक दुर्व्यवहार, लैंगिक दुर्व्यवहार में आते हैं महिला की गरिमा का दुरुपयोग करना, महिला का सम्मान नहीं करना, अपमान करना या तिरस्कार करना, सारे ही आ जाते हैं, तो डी आपका राइट आंसर। ट्वेंटी नाइन के देश में बालकों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार है वो कब दिया गया था? और ये लागू हुआ था एक अप्रैल 2010 को, एक अप्रैल 2010 से। तीस है कि महिला समृद्धि योजना कब लागू हुई थी? महिला समृद्धि योजना उन्नीस सौ तिरानवे में, दो अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे। अगला है कि भारत प्रधानमंत्री के द्वारा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत कब हुई थी? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की चौदह मार्च, ठीक है, नॉर्मली चौदह मार्च दो हज़ार पंद्रह से शुरू कर दिया गया था, लेकिन यहाँ पर बाईस जनवरी दो हज़ार पंद्रह से हुई थी, ठीक है, और साथ में दस जिलों में की गई थी, राइट। और कहाँ से? दानक्य गांव से हुई थी, नॉर्मली शुरू किया गया था चौदह मार्च दो हज़ार पंद्रह को। चलिए अगला आपका है कि सरकार ने छब्बीस अप्रैल 2013 को राष्ट्रीय बाल नीति घोषित की थी, इसमें कितने वर्ष से नीचे आयु के इंसान को बालक माना है? यानी बालक, बालक उम्र यानी जो अठारह वर्ष से कम है वो बालकों में आते हैं, अठारह वर्ष है जिनकी कम उम्र है। तैंतीस है कि बाल अधिकारों के संरक्षण हेतु राष्ट्रीय आयोग में कुल छह सदस्यों में से कम से कम कितनी महिलाएं होनी चाहिए? छह में से कम से कम कितनी महिलाएं होनी चाहिए बाल अधिकार संरक्षण में? दो महिलाएं होना जरूरी है, तो बी आपका राइट आंसर। अगला, राजस्थान में पहली पोक्सो कोर्ट 2017 में जो स्थापित की गई थी ये कहाँ पर है? तो पहली पोक्सो कोर्ट बनी थी जयपुर जिले में। नेक्स्ट आपका है कि राजस्थान की पहली पोक्सो कोर्ट जयपुर में स्थापित की गई थी, इसकी अधिसूचना कब जारी की गई थी? और ये हुई थी 10 जुलाई दो हज़ार सत्रह को। चालीस है कि राज्य का पहला महिला थाना कहाँ पर खोला गया था? पहला महिला थाना खोला था जयपुर जिले में, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बाल अधिकारों के संरक्षण हेतु राष्ट्रीय आयोग का मुख्यालय कहाँ पर है? चलिए ये रिपीट हुआ है, ये दिल्ली में है, बी आपका सही है। नेक्स्ट है कि किशोर न्याय अधिनियम 2015 यानी बालकों की देखरेख संरक्षण अधिनियम 2015 कब लागू हुआ था? ये लागू हुआ था 2016 में, 15 जनवरी 2016। तियालीस है कि किशोर न्याय यानी बालकों की देखरेख और संरक्षण अधिनियम 2015 में टोटल धाराएं कितनी है? टोटल 112 धारा है। कितनी है? 112 धारा, डी आपका राइट आंसर। चौवालीस है कि जघन्य अपराध के अंतर्गत कौन से अपराध आते हैं जिनके लिए भारतीय दंड संहिता यानी आईपीसी की धारा में न्यूनतम है वो कितने वर्ष की सजा व कारावास हो सकता है? कम से कम कितने वर्ष की सजा हो सकती है इन जघन्य अपराधों के लिए? सात साल और आजीवन तक हो सकती है, कम से कम सात साल है। जनगणना 2011 के अनुसार बाल मजदूरी यानी बाल श्रम में राजस्थान पूरे देश में कौन से स्थान पर आता है? और बाल श्रम के मामले में राजस्थान तीसरे स्थान पर है। सी आपका राइट आंसर। अगला है कि नेशनल क्राइम ब्यूरो की 2017 की रिपोर्ट के अनुसार मानव तस्करी में राजस्थान कौन से स्थान पर है? मानव तस्करी के मामले में राजस्थान पहले स्थान पर है। सैंतालीस है कि निःशुल्क और अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाने वाला संविधान संशोधन अधिनियम कौन सा है? जो मौलिक अधिकार बनाया था ये कौन से संविधान संशोधन में? छियासीवां जो हुआ था, छियासीवां संविधान संशोधन, सी आपका सही है। अड़तालीस है कि राजस्थान में सुकन्या समृद्धि योजना की शुरुआत कब से हुई थी? और ये हुई थी चार फरवरी को, चार फरवरी दो हज़ार पंद्रह। चले फोर्टी नाइन कि राजस्थान राज्य बाल अधिकार संरक्षण के अध्यक्ष का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? अध्यक्ष का कार्यकाल होता है तीन वर्ष का होता है, तो बी आपका सही है। लास्ट क्वेश्चन करने से पहले फटाफट लाइक कर दो और फिर पीडीएफ का भी बता देता हूं मैं। मातृत्व लाभ संशोधन अधिनियम 2017 के तहत महिला कर्मचारियों के लिए 12 सप्ताह से बढ़ाकर, मातृत्व के लिए 12 सप्ताह से बढ़ाकर कितने सप्ताह कर दिया गया है? 26 सप्ताह कर दिया गया है। सी आपका राइट आंसर। ये इसका पार्ट तीन है। अगर आपको पसंद आता है तो लाइक करके कमेंट करके जरूर बताना, ताकि आगे के पार्ट भी हम कंटिन्यू कर सकें। और बाकी अलग-अलग टेस्ट सीरीज और पीडीएफ हम करते रहते हैं, तो वो भी आप ज्वाइन कर लेना। बात रही इसकी पीडीएफ कहाँ से मिलेगी, मेन चैनल आपको पता है Prahlad Saran सर के नाम से, तो वो तो आपको ज्वाइन करना ही करना है। ये एक और चैनल है जिसमें सिर्फ और सिर्फ पीडीएफ ही पीडीएफ मिलेगी आपको, एक साथ मिल जाएगी 200-300 पीडीएफ, और ये पीडीएफ भी यहीं पर मिलेगी। telegram पे सर्च करना है Rajasthan GK PDF के नाम से, इस तरह की फोटो देख लेना, या फिर ऐसे सर्च कर लेना at the rate R A J Raj GK PDF, और इसका लिंक भी मिल जाएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है और चैनल की कम्युनिटी पोस्ट में भी लिंक है। तो लाइक कर दीजिए, शेयर जरूर कर दीजिए और 50 में से कितने सही किए वो भी कमेंट करके बताइए। और टेले जो नॉर्मली आपकी प्ले लिस्ट है उसमें जाके बाकी के दो पार्ट भी देख लेना और ये ज़रूर बताना कि कैसा लगा आपको। अगर आपको पसंद आएगा तो कंटिन्यू रखते हैं, ठीक है, ताकि 10 क्वेश्चन जो आएंगे 5 नंबर आपके फिक्स हो, पक्के के पक्के 5 नंबर, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, एंड थैंक यू।